नमस्कार, मेरा नाम सोनू नाज है और आप देख रहे हैं BiharStory Media का धंधा पानी ब्लॉग। जैसा कि आप पहले भी देख चुके हो कि मेरा जो है कि पुराना वीडियो जो पहले बन चुका है फार्म सबका, तो उसका फीडबैक लेने हम दोबारा जाते हैं। कई फार्म जो है कि बंद हो जाता है, कई फार्म स्टार्ट रहता है, लेकिन जो फार्म बंद होता है उसके बारे में लोग हमें सूचना नहीं दे पाते हैं या दोबारा उनका मोबाइल बंद होता है या हम लोग कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे अगर व्यक्ति हैं जो अपना फर्म बंद कर चुके हैं तो कृपया करके हमें सूचित करें ताकि हम अपने दर्शकों को बता सकें कि किस कारण आपको डिस्टर्ब हुआ और इस काम में जो मेहनत करके आगे बढ़ना चाह रहे थे और रुकावट के वजह से जो है कि आप फर्म बंद किए हैं, उसके बारे में हमारे दर्शक जान सकें। अभी ये देख रहे हैं, ये चिड़िया खाना नहीं है, इसको हम चिड़िया खाना नहीं बोल सकते हैं, इसको हम बोल सकते हैं गोट का ये शोरूम बनाया जा रहा है। यहाँ पे बकरी के लिए ये आप देख रहे हैं कि दस लाख का लोग टीन का सेट या बारह लाख का टीन का सेट बनाते होंगे, लेकिन दस लाख से कई गुना ज़्यादा यहाँ पे इन्वेस्ट किया जा रहा है, कई कट्ठा में बनाया जा रहा है। पिछला वीडियो यहाँ पे हमारा शूट हुआ था और आप लोगों के जानकारी के लिए जग, जगह का नाम बताना चाहेंगे कि ये विक्रम के बगल में कनपा एक जगह है, वहाँ पे बुद्धू छपरा गांव है, जो आठ से करीब आठ नौ महीना पहले हम यहाँ पे आए थे। और यहाँ के जो किसान हैं अवध बिहारी सर, जिन्होंने अच्छे अच्छे नस्ल के, नस्ल कोई ख़राब नहीं होता है, लेकिन अच्छे अच्छे colorful बकरी पाल रखे थे जो दर्शकों को दिखाए थे और बहुत प्यार मिला था। आज फिर वहीं पे हम जानने पहुंच गए हैं कि पिछले बार जब आठ बकरी से स्टार्टअप हुआ बकरियों का, तो आज कितना पहुंचा है और क्या-क्या बदलाव आया है, वो जानने के लिए हम फिर से आ गए हैं बुद्धू छपरा, आ, क्योंकि उस वीडियो में बताया गया था कि यहाँ पे फार्म का निर्माण हो रहा है और बकरी घर पे रहती है। तो आज हम जानेंगे कि बकरी आज कहाँ रह रही है और हमारे साथ हैं अवध बिहारी सर। नमस्कार सर,
आपको भी नमस्कार।
क्या हालात है बकरियों का सर?
बकरियां तो उस समय से बहुत अच्छा है मेरी, और
जी, पिछले बार हम आए थे यहाँ पे आठ बकरी थी, अभी क्या हालात है सर?
अभी मेरे पास 21 बकरियां हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन बर्बरी भी है, सिरोही भी है।
जी, ऑस्ट्रेलियन बर्बरी का होता है, हम पहली बार सुन रहे हैं।
ऑस्ट्रेलियन बर्बरी वो सब देखने का चीज़ है कि देखिए उस इस बर्बरी में और उस बर्बरी में क्या अंतर है, और उसका शाइनिंग क्या है, उसका ग्रोथ क्या है, उसका डिजाइन क्या है।
जी, अच्छा, जी।
वो आकर के जो फार्मर है वो आकर देखें। बर्बरी के नाम पर तो बहुत सा आदमी बर्बरी के चमड़ा बेच रहे हैं।
जी, तो अभी हम जानना चाहेंगे कि फीमेल कितना है सर इसमें?
मेरे पास फीमेल अभी है मदर गोट बारह।
बारह मदर गॉट हो गया है, पिछले बार छः था, छः से बारह हो गया, दुगना हो गया है।
हाँ हाँ बारह हो गया।
जी,
और चार ब्रीडर टाइप पर है।
मतलब हो गया है आपके यहाँ जो पैदा हुआ और बड़ा हो गया है।
हाँ बड़ा हो गया।
जी।
और एक ब्रीडर मेरे पास वाइट आइज़ में बर्बरी का ओरिजिनल, मैं राजस्थान से इसको मंगवाया किसी किसान।
जी। अच्छा मंगवाया, आप शौकीन आदमी हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे आ, इसके शेड के निर्माण का। पिछले बार जब हम आए थे तो यही ग्राउंड बना हुआ था उस समय, बाउंड्री वगैरह हो चुका था, आगे गेट में कलर भी शायद नहीं हुआ था उस समय, तब हम यहाँ आए थे। हमें पता चला था कि आप निर्माण कर रहे हैं, कितना लागत लगा रहे हैं सर?
अभी इसमें लागत तो बीस पच्चीस लाख से ऊपर जा रहा है और इसको और अच्छा बनाएंगे हम और बैरिकेटिंग कर दिए हैं।
तो जी। बैरिकेटिंग कर दिए इधर
कहाँ बकरी रहेगा, कहाँ घूमेगा, किस जगह रहेगा, इस सब व्यवस्था हम कर रहे हैं। रात में कहाँ रहेगा, दिन में कहाँ रहेगा और घूमने के लिए इसको भी जगह चाहिए तो दिन में देखिए अभी ये मेरा बकरी ये घूम रहा है।
जी।
ये तीन कट्ठा का प्लॉट है, इसको केवल हम घूमने के लिए रखे हुए हैं।
अच्छा, तो हम जानना ये चाह रहे थे सर कि आपका जो ये शेड का निर्माण करवा रहे हैं, बहुत जगह हम शेड देखे, सैकड़ों शेड पर घूमे हैं, दसों राज्य में गए हैं, लेकिन शेड का जो साइज होता है, शेड का जो मॉडल होता है, उससे डिफरेंट है।
हाँ, हम डिफरेंट बना रहे हैं इसलिए कि ऐसा ना कि बकरी आज पोसे हटा दें तो कल शेड कोई काम के न रह जाए। ये शेड मेरा यह बन रहा है कि ये भविष्य में मेरे बाल बच्चों को काम आएगा।
हमको तो लग रहा है शोरूम तो नहीं तैयार कर दे रहे हैं आप।
शोरूम के तरह तैयार हो रहा है, इसमें सब अलग अलग किस्म के अलग अलग रूम में बकरियों को रखा जाएगा।
हाँ, शौकीन आदमी ही कर सकता है, कोई के, जो है कि अगर ट्रेडर अगर चाहे तो इस टाइप से ना कर सकते हैं, जहाँ तक मेरा अनुभव है।
मैं ट्रेडर नहीं हूँ, मैं एक किसान हूँ, शौकिया किसान हूँ।
जी।
मैं घोड़ा, भैंस, कुत्ता, कबूतर, मुर्गा सब पालता हूँ। मेरा बचपन से मेरा शौक है ये।
इसीलिए तो हम इसीलिए तो हम इसको चिड़िया खाना नहीं बोल के गोट जो है कि शोरूम बोलना चाहेंगे।
देखिए मेरे अभी इसमें बगीचा है मेरा, बगीचा मैं लगाया हूँ एक कट्ठा में, और मैं इधर मछली का तालाब भी मैं खनवा रहा हूँ।
जी। जी। मतलब समेकित फार्मिंग की तरफ आप का रुझान आने लगा है।
मैं हाँ, आ गया है।
जी। अब बहुत समेकित फार्मिंग जब भी होता है डेवलपमेंट ज़्यादा होता है कम समय में, और ज़्यादा जो है कि नस्लों पे काम कर सकते हैं, मुर्गी, मछली और बकरी, और आपके पास तो कुत्ता है, घोड़ा है, सभी तरह का। लेकिन घोड़ा वीडियो में पिछली बार नहीं दिखा पाए थे सर।
घोड़ा वीडियो में दिखाएंगे हम इस बार।
जी इस बार दिखाएंगे। तो अभी हम ब्लैक बंगाल भी देख रहे हैं, तो कौन कौन नस्ल का है सर यहाँ पे?
मेरे पास अभी बर्बरी है, सिरोही है और ब्लैक बंगाल भी है।
जी। जी।
ब्लैक बंगाल एक बकरी है, देखिए मेरा तीन बच्चा दी हुआ है, सत्रह दिन के मात्र बच्चा है ये।
अच्छा, ब्लैक बंगाल। तो ब्लैक बंगाल कहीं ना कहीं से लोग बोलते हैं कि दूध का जो है कि इसमें बहुत कमी आता है, बच्चा कुपोषित पैदा लेती है या लेते लेता है। तो कितना दिन का बच्चा है सर?
ये मात्र सत्रह दिन का बच्चा है।
सत्रह दिन का बच्चा है, करीब चार किलो वजन होगा इसका। और देख लीजिए इसका,
इसकी माँ का आर्डर देखिए, देखिए इसका आर्डर,
देख लीजिए आप लोग गौर से, तीन बच्चा है, आसानी से पल रही है ब्लैक बंगाल की। और
ये देखिए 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 सिरोही है। ये इसका ऑर्डर देखिए, सिरोही है ये, फ़र्स्ट ब्यात का है।
सिरोही है सर। जी। जी। जी, एक बार बच्चा दिए।
डेढ़ इसका बच्चा उधर है, देखिए वहाँ।
इसका बच्चा कौन सा है सर? अच्छा, ये बांस के पास जो है खस्सी है सर वो, तो उसका जो है कि बढ़िया करवा दिया है।
हाँ खसी है, बढ़िया कराए हैं।
तो आप तो <laughs> ब्रीडर के बारे में बताते हैं कि हम उत्पादन करके बेच देते हैं।
हाँ तो ब्रीडर तो अभी चार है मेरे पास, इसीलिए उसको बढ़ियाकरण कर दिए हैं।
हाँ तो अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए बहुत अच्छा बात है।
देख
और ये जो बर्बरी देख रहे हैं सर, ये आ,
देखिए, अब देखिए इसका, हाँ
बहुत
देखिए इसका शाइनिंग, बरसात का दिन है, इसका ऑर्डर देखिए, ऑर्डर देखिए, डेढ़ लीटर दूध।
जी शाइनिंग भी अच्छा है और दूध भी अच्छा है। जी बहुत बेहतर है।
कहना और करना में बहुत अंतर है।
जी।
ये सब सामने है मेरा, इस पर मैं मेहनत करता हूँ, शौक से रखे हुए हूँ। इस इसका ऑर्डर देखिए, इसका ऑर्डर देखिए,
और बताना चाहेंगे कि यहाँ पे colorful बकरी और ये भी देखिए, मतलब इनका जो शौकीन बकरी का है तो जो भी चीज़ देखते हैं एकदम देख समझ के लेते हैं।
देखिए मेरा ब्रीडर देखिए कितना एक्टिव है, वाइट आई।
और ब्रीडर देखिए, ये ब्रीडर है, आप ब्रीडर जो बता रहे थे ऑस्ट्रेलियन, तो इसके बारे में भी दो तीन शब्द बताइए, लोग जान सकें।
ये बर्बरी इसका जोड़ बिहार में नहीं मिलेगा, भले अपना मन से लोग कहते रहे।
पकड़ो तो बाबू। जी।
व्हाइट आइज में रॉकेट कान, डेढ़ इंच के कान है मात्र इसका।
जी। जी। अच्छा।
और इसका सींग देखिए, हथियार जिसको कहा जाता है, कितना बड़ा है।
हम्म हम्म। तो ये कितना मतलब कितना दिन का है सर ये?
ये मात्र भी दस से ग्यारह महीना का है ये, उजला व्हाइट आई।
पकड़ के रखिए। जी, उजला आँख है। तो हम हम तो सोचते थे कि बीटल में जो है कि रहता है उजला आँख और अच्छा खोज करके।
हम्म। इसको खोज करके ले आए हैं राजस्थान से।
तो ऐसा तो वहाँ पे और भी मिलता होगा राजस्थान में?
अब तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन मुझे तो एक मिला एक पीस।
अच्छा। तो कहीं ना कहीं ऐसा नहीं ना कि किसी से क्रॉस और हो।
नहीं क्रॉस नहीं है, देखिए आप देख लीजिए, कान देखिए इसका, चित्तदार देखिए ये,
जी जी। जी। बहुत बेहतर है, क्वालिटी है इसका और बहुत ही एग्रेसिव है। मतलब <laughs> हम बता नहीं सकते हैं कि ब्रीडर ब्रीडर पे ही जो कि टूट पड़ता है। छोड़ दो बाबू। और अभी बात करेंगे इसके खान पान पे, बरसात में जो है कि सभी लोगों को बहुत परेशानी का।
उस, उसका भी डालिए।
अच्छा, वो भी ब्रीडर है, हम देखे नहीं थे उसको।
हम्म एक, एक सिरोही का ब्रीडर है।
ये भी सिरोही, सिरोही है। ये कितना दिन का है सर?
ये इसका हो गया बारह महीना। अभी दांत, अभी दांता भी नहीं है, अभी उदंत है,
बारह। अच्छा, अभी दाता नहीं है, बारह।
नहीं देता है। देखिए इसको,
अच्छा, दिखाइए थोड़ा। दत दता हुआ है, दता।
हाँ दो दांत हो गया है, दो दांत हो गया है।
जी, दो दांत हो गया है और बहुत ही आ, अच्छा है हाइट वगैरह और खूबसूरत तरीके का, मतलब सिरोही कहीं कहीं जो है कि चित्तेदार भी होता है सर।
हाइट दीजिए, देखिए इसका शाइनिंग देखिए इसका, बरसात के ए, मारो रमा खसे।
हाँ तो ये नहीं, चितदार में नहीं है एक रंग में है।
सिरोही? अच्छा। अच्छा, एक रंग में है।
हम चुन कर, ये भी राजस्थान का ब्रीड है इसको।
अच्छा, राजस्थान में ही सिरोही एक जगह है, वहीं का ब्रीड है।
हाँ, हम जब शुरू किए थे तो ओरिजिनल ब्रीड सब मंगाए थे।
अच्छा।
तो ये दोनों ब्रीडर है जैसे राजस्थान का है।
अच्छा, यहाँ यहाँ जो है जो बर्बरी आपके पास है ब्रीडर, उससे कोई ब्लैक बंगाल क्रॉस हुआ है कि नहीं आपके यहाँ?
बाकी बच्चे जो हैं, हुआ है, बच्चा देगा वो, रिजल्ट नहीं आया है।
जी। अच्छा, अब रिजल्ट नहीं आया है। जी, अब हम बात करेंगे इनके खान पान पे, तो अभी क्या रूटीन चल रहा है सर?
इसको हम यहाँ देख रहे हैं मेरा ये फील्ड जो जिसमें हम इसमें शेड का निर्माण कर रहे हैं, इसमें आता है तो ये सब थोड़ा घास चर लेता है, लेकिन इसका मुख्य भोजन है गेहूं का भूसा, थी रबी का भी भूसा, केराव,
जी। जी। अच्छा। अच्छा। मतलब चना, रबी के बारे में बता दें, रबी मतलब चना, मसूर, खेसारी, रहर।
हाँ ये सब भूसा हम मंगा के रख दिए हैं सीजन में।
जी।
और मकई के दलिया, दरा, थी गेहूं के दरा और बूट के छिलका आ मसूरी के भाभी, इस सबको मिला के देते हैं।
जी, दर्रा। हाँ। अच्छा। जी। जी।
इसीलिए बरसात में भी सबके शाइनिंग ठीक ठाक है और इस पर हम मेहनत करते हैं।
और यहाँ पे कितने देर टहलता है?
यहाँ पर ये कम से कम चार घंटा टहलता है, चार घंटा इस सबको फ्री निकाल देते हैं, ये इसी कंपाउंड में बंद कर देते हैं और ये अपना घूम घाम के ठीक ठाक हो जाता है सर।
जी। फिर अभी अभी यहाँ पे नहीं रह रहा है, अभी तो वहीं रह रहा होगा पुरानी जगह।
हाँ, दिन में यहाँ रहता है और रात में फिर वहाँ पुराना शेड में चला जाता है।
जी जी जी। कहा कि पिछले बार सर बताए थे कि बनने वाला है, हम समझे कि सेट का निर्माण है तो 10-20 दिन लगेगा, बन जाएगा, एक महीना लगेगा, लेकिन 8 महीना बीत गया, अभी देख रहे हैं ढलैया बाकी है और बहुत सारा काम बाकी है इसमें। तो कब तक लग रहा है सर कि पूरा तैयार हो जाएगा?
ये इसमें अभी कम से कम छः महीने टाइम लगेगा।
6 महीना बाद आए तो शोरूम दिखेगा।
हाँ, सेड उड सब तैयार, शोरूम देखेगा।
अच्छा, बहुत बेहतर है। और जो भाई जो है कि अगर चाहते हैं कि इसमें से कुछ बच्चा हमें मिल जाए तो उस
हाँ, तो मैं अपने यहाँ का प्रोडक्शन दूंगा बच्चा और क्लासिकल दूंगा।
जी। हाँ। अच्छा।
अगर जो कटिंग मार्केट में जाने लायक रहेगा उसको हम कटिंग में भेज देंगे, लेकिन अगर कोई शौकिया पोसने आएगा तो उसको हम क्लासिकल बच्चा देंगे और ले जाके पोस के और छः महीना के बाद हमको बतावे कि हाँ सही में दिए थे कि नहीं दिए थे।
अच्छा।
अगर नहीं निकलेगा क्लासिकल तो फिर आके मुझसे बात करें।
हाँ, और ज़्यादा मात्रा में तो नहीं, इनके पास जो उत्पादन रहेगा, जो मौजूद रहेगा वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे आके जो है कि आप इनसे मिलिए, समझिए कि कौन-कौन सा है, कैसा-कैसा वैरायटी है। आप मतलब ये किसान है, कोई ट्रेडर नहीं है। ट्रेडरों का तो जाल आप समझ रहे हैं कि कितना फैला हुआ है और बहुत हद तक तो हम लोग उस जाल को कुतरने का काम भी किए हैं। लेकिन बात जहाँ पे आता है ब्रीड का, तो ब्रीड जब आप सोचते होंगे कि बर्बरी इस कलर की होती है या आपको जो है कि समझने में मुश्किल होता है तो आप यहाँ पे आके देख सकते हैं।
तो आके देखें।
और क्वालिटी क्वालिटी का तो कहना नहीं है और इनका व्यवहार सब मायने रखता है। तो मेरा कहना यही है कि आप लोग आइए और समझिए और देखिए। अभी ये जो बकरी देख रहे हैं सब गाभिन कितना अभी गाभिन है सर?
अभी गाभिन बकरी है छः।
जी छः गो गाभिन है तो कब तक डिलीवरी होगा?
हम्म। हाँ जो दस पंद्रह दिन में बच्चा देगा।
दस पंद्रह दिन में मतलब कि दो महीना बाद फिर से तैयार मतलब तीन महीने बाद फिर और बच्चा आने वाला है इसके बाद।
हाँ बच्चा तैयारी हो जाएगा।
तो उत्पादन हो रहा है। कभी ऐसा मन में विचार नहीं आया सर कि और थोड़ा सा बढ़ा दें और बहुत जगह है आपके पास?
ये इसी से बढ़ाएँगे, इसी से बढ़ाएँगे।
हाँ। जी।
जो बच्चा देगा मेरे यहाँ, अगर शौकिया किसान कोई आया तो ले जाएगा एक दो पीस, नहीं तो हम अभी इसी से बढ़ाएँगे।
जी। कभी ऐसा मन में विचार नहीं आया कि लिया एक बार?
नहीं, इसलिए कि लाने में ए, कहता है सब यहाँ के ट्रेडर मंगा के देगा, घरे के तो बच्चा देगा नहीं, तो किसी का कान टूटल रहता है तो किसी को घूमल रहता है, आ कहता है कि बर्बरी है।
हाँ। हाँ। जी। हाँ। अच्छा।
अरे बर्बरी है तो चारे पीस रखो, लेकिन ओरिजिनल बर्बरी रखो।
हाँ।
अगर बर्बरी रख रहा है तो, नहीं तो फिर ब्लैक बंगाल भी रखो।
जी।
ब्लैक बंगाल देखिए मेरे पास तीन बच्चा दिए हुए हैं,
बर्बरी बर्बरी का जो है कि टक्कर के पार कर दिया है ब्लैक बंगाल जी।
पार कर दिया है। और एक और मेरे पास बकरी है जो अभी प्रेजेंट यहाँ में नहीं है, कि वो भी माने बर्बरी से ज़्यादा माने वेट में और ज़्यादा सुंदर माने वो है।
जी। हाँ। अच्छा ये इतना बकरी रखे हैं सर परेशानी तो आता ही होगा तब क्या उसका ख्याल रखते हैं कैसे रखते हैं?
परेशानी सर सब भगवान की कृपा से हम अपने सूझबूझ से करते हैं, हम किसी से ट्रेनिंग नहीं लेते हैं। आपसे और एगो पवन जी से बात होता है, हम अपने सूझबूझ से ही सबको अब तक खींच करके यहाँ लाए हैं।
टेंशन आ जाएगा। तो इंजेक्शन वगैरह सब दे लेते हैं?
सब देते हैं हम अपने, सब थी वैक्सीन कंप्लीट है, टोटल ई टी एफ एम डी और पी पी आर।
जी।
और फिर हम एक बार ये सितंबर या अक्टूबर में सबको एक बार पी पी आर देंगे, जिसको माने जो गाभिन है उसको छोड़ करके।
जी। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि इंजेक्शन जो होता है इसका टीकाकरण होता है बहुत महँगा नहीं होता है। आपका एक बकरी का बच्चा के बराबर भी तीनों टीका नहीं होता है। तो सभी भाइयों से मेरा यही निवेदन है कि आप लोग कंटिन्यू जो है कि टीकाकरण करें और कोई भी दिक्कत हो टीका खरीदने में तो आप हमसे संपर्क करें। जहाँ तक होगा हम तो साथ में जाकर नहीं दिलवाएंगे लेकिन सही पता बता देंगे आपको और प्रयास करेंगे कि अगर आपके फार्म के तरफ जा रहे हैं तो हम लेते भी आएंगे, इतना तक हम मदद कर सकते हैं। और सर ये पूछना चाहेंगे कि अभी तक कोई सेल वगैरह हुआ है कि नहीं सर?
एक ब्रीडर हम सेल किए हैं से, हाँ शेखपुरा के आदमी ले गए हैं, शेखपुरा जिला के बाईस हज़ार में।
जी पहले वाला जो शुरू में था। जी।
उन्होंने आकर मेरे पास उनने विनय करने लगा, वो शौकिया आदमी थे वो, स्कॉर्पियो से आए तेल जला के, हम कहे कि ले जाइए।
जी। ले जाइए जैसे आप स्कॉर्पियो से गए थे।
हाँ गए थे।
पूछना चाहेंगे कि अभी घर पे आपका हम देखे दो ब्लैक कलर की बर्बरी थी, उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए।
वो ऑस्ट्रेलियन बर्बरी है,
तो वो इसी के प्रजाति का है जो ब्रीडर आप देखा
इसी के प्रजाति के है, लेकिन उसका ग्रोथ इस सबसे हमारे समझ से अलग है।
मैं अभी उसको एक महीना हुआ मंगा मंगाए हुए, किसान से मंगाए हैं तो उसका ग्रोथ इस सबसे कुछ अलग है, उसका ग्रोथ कुछ ज़्यादा है।
जी। जी। तो रेट भी इस लोग से विपरीत होगा उसका?
नहीं, रेट तो हम देंगे ना, किसान शौकिया आएगा ना तो उस शौक से ले जाएगा, वो समझे कि इनका पूंजी नहीं डूबे तो मैं दूंगा पालने के लिए।
हाँ। अच्छा मतलब सब जो है कि सब आप बर्बरी है, कोई ऑस्ट्रेलियन नहीं मान रहे।
हाँ, प्रचार प्रसार में हम अभी चाह रहे हैं कि मेरा भी नाम हो, मेरे साथ साथ अगला भी पोसे तो कहे जाकर कि नहीं वहाँ से बर्बरी लाए तो अच्छा बर्बरी मिला हमको।
हाँ। अच्छा। हाँ। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और जो भी किसान भाई अगर कहीं पे फार्मिंग कर रहे हैं, मेरा वीडियो वहाँ तक पहुँच रहा है, तो कृपया अपने ज़िले के साथ अपने फार्म का नाम और कितना बकरी रखे हैं, हमारा जो नंबर है बहत्तर सात अंठानवे अड़सठ सात सौ छियासी पे देने का कष्ट करें ताकि हम भी आप तक पहुँच सकें। मिलते हैं फिर नए वीडियो में नए जगह पे नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।